नमस्कार, सांकेतिक भाषा के इस खास बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरेंद्र। मेरे साथ मौजूद है मेरी सांकेतिक भाषा की सहयोगी मनीषा शर्मा। सबसे पहले शुरुआत हेडलाइंस से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2022 प्रदान किए। कहा, भारत ने समाज के अंतिम व्यक्ति तक डिजिटल पहुंच सुनिश्चित की। सरकारी संस्थाओं द्वारा सभी स्तरों पर नवाचार, डिजिटल पहलों को प्रोत्साहन और सम्मान देना है डिजिटल इंडिया पुरस्कार का मकसद। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने नई दिल्ली में एनसीसी गणतंत्र दिवस शिविर का औपचारिक रूप से किया उद्घाटन। गणतंत्र दिवस शिविर में इस साल देश भर से एनसीसी के 2155 कैडेट्स हो रहे हैं शामिल। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने झारखंड के चाईबासा में विजय संकल्प महारैली को किया संबोधित। कहा, झारखंड में आदिवासियों की जमीन हड़पने वाले सक्रिय, राज्य सरकार पर आदिवासी विरोधी होने का लगाया आरोप। अमित शाह ने Chhattisgarh के Korba में भी जनसभा को किया संबोधित, कांग्रेस पर साधा निशाना। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जोशीमठ में दरार से प्रभावित क्षेत्रों का निरीक्षण किया। कहा, लोगों की सुरक्षा प्राथमिकता। मुख्यमंत्री ने प्रभावित परिवारों से मुलाकात की। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा के स्पीकर चुने गए रिपब्लिकन केविन मैकार्थी। पंद्रहवें दौर के मतदान के बाद हुई घोषणा। राष्ट्रपति बिडेन ने मैकार्थी को दी बधाई। कहा, वह रिपब्लिकन के साथ काम करने के लिए तैयार। खेल की खबरों में भारत और श्रीलंका के बीच तीसरा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच आज शाम राजकोट में खेला जाएगा। तीन मैचों की सीरीज में दोनों ही टीमें एक-एक की बराबरी पर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि देश के हर कोने में डिजिटल तकनीक की पहुंच होने पर ही भारत की अर्थव्यवस्था ज्ञान आधारित बन सकेगी। आज नई दिल्ली में डिजिटल इंडिया पुरस्कार प्रदान करने के बाद उन्होंने कहा कि भविष्य में परिवर्तन की गति आज की तुलना में अधिक तेज होगी और इसमें मुख्य भूमिका तकनीक की होगी। इसलिए डिजिटल नवाचार का मुख्य लक्ष्य सामाजिक न्याय होना चाहिए।
राष्ट्रपति ने कहा कि डिजिटल तकनीक ने सरकार के लिए दूरस्थ इलाकों तक पहुंचना आसान बना दिया है। उन्होंने कहा कि डिजिटल रूपांतरण की यह यात्रा नवाचार, प्रभाव और समावेश के कारण संभव हुई है। राष्ट्रपति ने नई दिल्ली में डिजिटल इंडिया पुरस्कार प्रदान करने के बाद विश्वास व्यक्त किया कि भारत समाज के कमजोर और वंचित वर्गों को विकास प्रक्रिया में शामिल करने का सही उदाहरण प्रस्तुत कर रहा है। उन्होंने कहा कि सरकार डिजिटल अंत्योदय की दिशा में आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों को सशक्त कर रही है। राष्ट्रपति मुर्मू ने जनता से अपील की कि वह मौजूदा नीतियों का लाभ उठाएं और व्यवस्था को ऐसी मजबूती प्रदान करें कि देश सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के क्षेत्र में एक महाशक्ति बन जाए। उन्होंने कहा कि इसके लिए हमें नवीन स्वदेशी तकनीक का विकास करना होगा। डिजिटल इंडिया पुरस्कार सात श्रेणियों में प्रदान किए जाते हैं। इन पुरस्कारों का उद्देश्य सरकारी संस्थाओं के साथ स्टार्टअप्स और जमीनी स्तर के डिजिटल पहलों को भी प्रेरित और प्रोत्साहित करना है। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की परिकल्पना भारत को डिजिटल रूप से सशक्त समाज और ज्ञान आधारित अर्थव्यवस्था में परिवर्तित करने के लिए की गई है। डिजिटल इंडिया पुरस्कार नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया के तत्वावधान में स्थापित किए गए हैं। इस पोर्टल पर सरकारी संस्थाओं द्वारा सभी स्तरों पर दी जा रही सूचना और सेवाओं से संबंधित जानकारी उपलब्ध कराई जाती है। दिल्ली के विज्ञान भवन में डिजिटल इंडिया पुरस्कार 2022 के वितरण समारोह के दौरान केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी, संचार और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि आज 4G और 5G जैसी तकनीक देश के हर नागरिक के पास पहुंच रही है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि आज भारत दुनिया में इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग में नंबर दो के स्थान पर है और बड़ी मात्रा में भारत इलेक्ट्रॉनिक उपकरण एक्सपोर्ट भी कर रहा है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने आज एनसीसी के गणतंत्र दिवस शिविर 2023 का उद्घाटन किया। इस मौके पर उपराष्ट्रपति को पूर्व एनसीसी कैडेट्स के रूप में सदस्यता कार्ड प्रदान किया गया। कैडेट्स को संबोधित करते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि एनसीसी में नैतिकता और सामाजिक मूल्यों का निर्माण होता है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने आज Chhattisgarh के Korba में एक जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के नेतृत्व में यहां की सरकार ने जनजातीय समाज और राज्य के विकास के लिए कुछ नहीं किया। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पर पिछड़ों और जनजातीय समाज को अनदेखा करने का उन्होंने आरोप भी लगाया।
गृहमंत्री अमित शाह ने Chhattisgarh के Korba में स्थित माता सर्वमंगला मंदिर में पहुंचकर पूजा अर्चना कर आशीर्वाद लिया। केंद्रीय गृह एवं सहकारिता मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता अमित शाह ने आज झारखंड के कोल्हान प्रमंडल से लोकसभा चुनाव के मद्देनजर मिशन 2024 का शंखनाद किया। गृह मंत्री ने चाईबासा में एक विशाल जनसभा को संबोधित किया। अमित शाह ने राज्य की हेमंत सोरेन सरकार को कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि हमने शिक्षा, रोड, विद्युत हर क्षेत्र में काम किया था, लेकिन हमारे बाद आई सरकार ने झारखंड को तबाह कर दिया। गृह मंत्री ने कहा कि आज झारखंड में आदिवासियों की जमीन हड़पने वाले सक्रिय हैं और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन अपनी किसी जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर रहे। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि अपनी वोट बैंक की राजनीति के लिए जो हेमंत सोरेन कर रहे हैं, उसके लिए उन्हें झारखंड की जनता माफ नहीं करेगी। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने नई दिल्ली में भाजपा मुख्यालय में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया। इस दौरान संबित पात्रा ने आम आदमी पार्टी पर जमकर निशाना साधते हुए कहा, दिल्ली सरकार ने रोजगार बजट की घोषणा की थी, जिसमें बीस हजार लोगों को रोजगार देने का वायदा किया गया था, लेकिन आउटकम बजट में आज की तारीख में इस पर कोई काम नहीं हुआ है। उन्होंने कहा, अरविंद केजरीवाल की सरकार केवल बड़ी-बड़ी बातें करती है, काम नहीं। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा ने यह भी कहा कि दिल्ली सरकार द्वारा दिए गए आउटकम बजट में जितनी भी बिग टिकट्स अनाउंसमेंट्स थी, उनमें से किसी पर भी जमीन पर कोई अब तक काम नहीं हुआ है। पटियाला ग्रामीण से आम आदमी पार्टी विधायक डॉक्टर बलबीर सिंह ने चंडीगढ़ के राजभवन में पंजाब कैबिनेट में मंत्री पद की शपथ ली। इससे पहले पंजाब के कैबिनेट मंत्री फौजा सिंह सरारी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। फौजा सिंह पर पिछले दिनों भ्रष्टाचार में लिप्त होने का आरोप लगा था और उनका एक ऑडियो क्लिप भी वायरल हुआ था, जिसमें वह अपने ओएसडी के साथ भ्रष्टाचार से कमाई की बात करते हुए सुनाई दे रहे थे। इस वक्त पंजाब कैबिनेट में सीएम और तेरह मंत्री शामिल हैं। दिल्ली प्रदेश भाजपा प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर ने बीते शुक्रवार को एमसीडी बैठक में आम आदमी पार्टी के नवनिर्वाचित पार्षदों और स्पीकर द्वारा नामित किए गए विधायकों द्वारा हिंसक व्यवहार पर दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना को पत्र लिखकर स्पीकर द्वारा नामित सभी तेरह विधायकों को अगली तीन बैठकों के लिए निलंबित करने की मांग की है।
भाजपा के प्रवक्ता प्रवीण शंकर कपूर ने पत्र में कहा है, चूँकि आम आदमी पार्टी के अधिकांश पार्षद नए हैं, इसलिए उन्होंने अपने वरिष्ठ विधायकों के उकसावे पर तत्काल कार्रवाई की। उन्होंने कहा, एमसीडी आयुक्त से वीडियो, तस्वीरें और रिपोर्ट मांगे और उसके बाद सदन की अगली तीन बैठकों के लिए आम आदमी पार्टी के सभी तेरह नामित विधायकों को निलंबित कर दें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मणिपुर वासियों को विकास और शांति के लिए बधाई देते हुए आज एक ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि मणिपुर को बधाई, पूरे राज्य में शांति, समृद्धि और खुशहाली की भावना बढ़े। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नागालैंड वासियों को विकास और शांति के लिए बधाई देते हुए आज एक ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है कि कनेक्टिविटी, शिक्षा, पर्यटन और ऊर्जा जैसे प्रमुख क्षेत्रों को कवर करने वाले विकास कार्यों के लिए नागालैंड के मेरे बहनों और भाइयों को बधाई। एनडीए सरकार नागालैंड के गतिशील लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध है। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण तथा रसायन और उर्वरक मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने कहा कि ओडिशा के देश का पहला कोयला गैसीकरण आधारित तलचर उर्वरक संयंत्र अगले वर्ष अक्टूबर में तैयार हो जाएगा। केंद्रीय मंत्री ने अपनी ओडिशा यात्रा के दूसरे दिन आज तलचर में संयंत्र के निर्माण कार्यों की समीक्षा करने के बाद ये जानकारी दी। इस अवसर पर केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद रहे। मनसुख मांडविया ने संवाददाताओं से कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत पाँच में से चार यूरिया संयंत्र शुरू हो गए हैं। उन्होंने कहा कि तलचर संयंत्र में यूरिया उत्पादन के लिए कोयला गैसीकरण तकनीक का प्रयोग होगा। यह अगले वर्ष के अंत तक तैयार हो जाएगा। उन्होंने कहा कि जब यह संयंत्र शुरू हो जाएगा तो इसके यूरिया आयात की निर्भरता कम करने में मदद मिलेगी। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने आज चमोली जिले के जोशीमठ पहुंचकर जमीन धंसने से प्रभावित क्षेत्रों का दौरा किया और पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। उन्होंने जिला प्रशासन के अधिकारियों के साथ बैठक कर स्थिति की समीक्षा भी की। इस बीच जोशीमठ में राहत कार्य जोर शोर से जारी है। जमीन धंसने के कारणों की पड़ताल के लिए आठ सदस्यों का विशेषज्ञ दल दो दिन से जोशीमठ में है। इससे पहले राज्य सरकार ने जोशीमठ में खतरे वाले क्षेत्र से लोगों को तुरंत हटाने के आदेश दिए थे।
इसके लिए राज्य सरकार एक सुरक्षित स्थान पर पुनर्वास केंद्र बना रही है। जोशीमठ में आपदा नियंत्रण कक्ष भी स्थापित किया गया है। सर्वेक्षण कार्य पूरा करने और प्रभावित लोगों को वैकल्पिक स्थान पर ले जाने के लिए वार्ड स्तर पर सेक्टर अधिकारी तैनात किए गए हैं। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने कहा कि जोशीमठ में पानी के रिसाव से काफी घरों में दरारें आई हैं। उन्होंने कहा कि लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने का काम किया जा रहा है। इसके कारणों का पता लगाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश में शीतलहर और ठंड के प्रकोप के मद्देनजर जहां एक तरफ जनजीवन अस्त व्यस्त है, तो वहीं कड़कड़ाती ठंड में बेसहारा और गरीबों के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने विशेष इंतजाम किए हैं। सरकार ने बेसहारा और गरीबों को ठंड से राहत देने के लिए रैन बसेरों का इंतजाम किया है। इन रैन बसेरों में रजाई गद्दों के साथ साथ अलाव की व्यवस्था की गई है ताकि लोग इस शीतलहर में ठंड से बचाव कर सकें। इसके साथ ही योगी सरकार के निर्देश पर रात में नगर निगम के आला अधिकारी इन रैन बसेरों का निरीक्षण कर गरीब और बेसहारा लोगों का हालचाल ले रहे हैं। सर्दी में जानवरों को ठंड से बचाने के लिए विशेष व्यवस्था की जा रही है। असम के गुवाहाटी में चिड़ियाघर प्राधिकरण ने जानवरों को गर्म रखने के लिए हीटर और अन्य निवारक उपाय किए हैं। चिड़ियाघर कर्मचारियों के अनुसार बाघ और शेर के लिए हीटर, भालू के लिए धान का खैर और पक्षियों के लिए 200 वॉट का बल्ब लगाया गया है, जिससे सर्दी के बढ़ते कहर से जानवरों को राहत मिल सकेगी। एयर इंडिया की उड़ान में महिला सहयात्री पर कथित तौर पर पेशाब करने वाले व्यक्ति को कोर्ट ने 14 दिनों के लिए जेल भेज दिया है। आरोपी शंकर मिश्रा ने पिछले साल 26 नवंबर को न्यूयॉर्क से दिल्ली आ रही एयर इंडिया की एक उड़ान की बिजनेस क्लास में नशे की हालत में एक बुजुर्ग महिला पर कथित तौर पर पेशाब कर दिया था। इससे पहले दिल्ली पुलिस को तकनीकी निगरानी के जरिए यह पता चला था कि आरोपी शंकर मिश्रा बेंगलुरु में है, जिसके बाद दिल्ली पुलिस ने उसको गिरफ्तार किया था। पुलिस ने महिला की ओर से एयर इंडिया को दी गई शिकायत के आधार पर 4 जनवरी को मिश्रा के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की थी। उत्तर प्रदेश में बसपा सरकार में मंत्री रहे याकूब कुरैशी को दिल्ली के चांदनी महल इलाके से गिरफ्तार किया गया है। याकूब कुरैशी और उनके बेटे इमरान पर उत्तर प्रदेश में अवैध मीट कारोबार चलाने के आरोप में पचास-पचास हजार का इनाम भी घोषित किया गया था। दोनों काफी समय से फरार चल रहे थे। दिल्ली पुलिस की मदद ने यूपी की मेरठ पुलिस ने दोनों की एक साथ गिरफ्तारी की है। इनके खिलाफ गैंगस्टर एक्ट और आईपीसी के तहत मामला दर्ज किया गया है। बसपा नेता हाजी याकूब कुरैशी दो बार विधायक रह चुके हैं, साथ ही कई बार लोकसभा चुनाव भी लड़ चुके हैं। केंद्र सरकार ने गैर कानूनी गतिविधि निवारण अधिनियम के अंतर्गत जम्मू कश्मीर के people's anti fascist front PAFF और उसके सभी प्रमुख संगठनों को आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया है। पीपल्स एंटी फासिस्ट फ्रंट 2019 में प्रतिबंधित आतंकी गुट जैश ए मोहम्मद के छद्म संगठन के रूप में सामने आया था। गृह मंत्रालय ने कहा है कि यह फ्रंट भारतीय सुरक्षा बलों, राजनेताओं और जम्मू कश्मीर में काम कर रहे अन्य राज्य के नागरिकों को लगातार धमकियां देता रहा है। गृह मंत्रालय ने कहा, पीएएफएफ अन्य संगठनों के साथ मिलकर जम्मू कश्मीर और भारत के अन्य प्रमुख शहरों में आतंकी हमले करने और सोशल मीडिया के जरिए साजिश रचने में शामिल है। इससे पहले केंद्र ने बृहस्पतिवार को एक अन्य आतंकी संगठन द रेजिस्टेंस फ्रंट टीआरएफ को प्रतिबंधित किया था। सरकार ने वर्तमान में पाकिस्तान में रह रहे लश्कर ए तैयबा के अरबाज अहमद मीर को भी आतंकवादी घोषित किया है। मीर पिछले वर्ष मई में कुलगांव में स्कूल शिक्षिका रजनी बाला की हत्या का मुख्य आरोपी है। बिहार में आज से जातीय जनगणना की प्रक्रिया शुरू हो गई। सरकार दो फेज में इस कवायद को अंजाम देगी। पहला चरण 21 जनवरी तक पूरा हो जाएगा, जिसके राज्य के सभी घरों की संख्या गिनी जाएगी। दूसरे फेज में सभी जातियों, उपजातियों और धर्मों के लोगों से संबंधित आंकड़ा जुटाया जाएगा। सर्वेक्षण के लिए सामान्य प्रशासन विभाग को नोडल विभाग बनाया गया है। राजस्थान के जोधपुर में एक भीषण सड़क हादसा हुआ। जोधपुर से ओसियां जा रही सवारियों से भरी एक बस की ट्रक से टक्कर हो गई। हादसे में चार लोगों की मौत हो गई और कई अन्य लोग घायल हो गए। घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पंजाब के फजिल्का में भारत पाकिस्तान सरहद पर बीएसएफ और पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है। सुरक्षा बलों ने यहां से 155 करोड़ रुपए कीमत की हेरोइन बरामद की है। बीएसएफ और पुलिस अधिकारियों के मुताबिक फाजिल्का के गांव गागन के की तरफ से आ रही एक कार को रोका गया तो कार में दो प्लास्टिक के गट्टे चेक करने पर दोनों में से 29 पैकेट में बंद 31 किलोग्राम हेरोइन बरामद की गई। इस हेरोइन के अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत 155 करोड़ रुपए बताई जा रही है।
पुलिस ने दो लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार हुआ एक व्यक्ति फाजिल्का के चक अमीरा गांव का रहने वाला है, जबकि दूसरा जलालाबाद के महालम गांव का रहने वाला है। रूस द्वारा अस्थायी एकतरफा युद्ध विराम की घोषणा के बावजूद रूस और यूक्रेनी सेना के बीच गोलाबारी लगातार जारी है। रूसी रक्षा मंत्रालय के मुताबिक लुहांस्क, दोनेत्स्क और ज़पोरेजिया क्षेत्रों में उसके ठिकानों पर हमले हुए हैं, जबकि उसके सैनिक संघर्ष विराम का पालन कर रहे हैं। दोनों देश एक दूसरे पर युद्ध विराम का पालन न करने का आरोप लगा रहे हैं। यूक्रेन ने दावा किया कि रूस खुद ही युद्ध विराम का पालन नहीं कर रहा। उसने आरोप लगाया है कि रूस समर्थित विद्रोहियों ने नागरिक बस्तियों पर हमले किए हैं। वहीं यूरोपीय संघ के विदेश नीति प्रमुख जोसेफ बोरेल ने रूस द्वारा किए गए युद्ध विराम को पाखंड बताया है। अमेरिका ने यूक्रेन को लगभग तीन अरब डॉलर की सैन्य सहायता देने की घोषणा की है। व्हाइट हाउस ने कहा है कि यूक्रेन को दी जाने वाली यह अब तक की सबसे बड़ी सहायता है। व्हाइट हाउस की प्रेस सचिव कैरोलिन ज्वाइंग पियरे ने कहा कि इस सहायता पैकेज में थल सेना के युद्धक वाहन, ब्रैडली, बारूदी सुरंग रोधक और अन्य सैन्य वाहन तथा स्वचालित हॉवित्जर तोपों के शामिल होने की संभावना है। इससे पहले अमेरिका और जर्मनी ने यूक्रेन को ब्रैडली और मॉडर्न बख्तरबंद सैन्य वाहन देने की घोषणा की थी। जर्मनी ने कहा कि वह कुछ सप्ताह में लगभग 40 मॉडर्न बख्तरबंद वाहन यूक्रेन भेज देगा। रूस के साथ संघर्ष में यूक्रेन लंबे समय से भारी हथियारों की मांग करता रहा है। एक वीडियो संबोधन में यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने सैन्य सहायता के लिए अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन और अमेरिकी कांग्रेस का आभार जताया है। जेलेंस्की ने कहा कि अमेरिका द्वारा दिए जा रहे ब्रैडली फाइटिंग व्हीकल्स यूक्रेन की जरूरत है। जेलेंस्की ने कहा कि इस घोषणा से पता चलता है कि पिछले महीने उनकी वॉशिंगटन यात्रा के ठोस परिणाम सामने आए हैं। जेलेंस्की ने मर्डर इन्फेंट्री फाइटिंग व्हीकल और पैट्रियट एयर डिफेंस के लिए जर्मनी का धन्यवाद किया है। अमेरिका में कैपिटल हिल हिंसा के दो साल पूरे होने के मौके पर अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कहा कि अमेरिका में राजनीतिक हिंसा के लिए कोई जगह नहीं है। जो बाइडेन ने कहा कि विचारों में मतभेदों के बावजूद हमें एकजुट आवाज के साथ स्पष्ट रूप से कहना चाहिए कि मतदाताओं को डराने धमकाने के लिए अमेरिका में कोई जगह नहीं है। अमेरिका कानूनों की भूमि है, अराजकता की नहीं। जो बाइडेन ने इस दौरान कैपिटल हिंसा के दौरान अपनी बहादुरी का परिचय देने वाले पुलिसकर्मियों को भी सम्मानित किया।
मैक्सिको में ड्रग कार्टेल सरगना एल चापो के बेटे ओविडियो गुजमैन की गिरफ्तारी के बाद हिंसा जारी है। इस हिंसा में अब तक 29 लोग मारे जा चुके हैं। सबसे ज्यादा हिंसा नॉर्थ सियालोना राज्य के कुलियाकान शहर में हुई है। ये शहर दुनिया के सबसे बड़े ड्रग तस्करी संगठनों में से एक सिनालोआ कार्टेल का गढ़ भी है। ओविडियो गुजमैन को गुरुवार को कुलियाकान से गिरफ्तार किया गया, जिसे बाद में मैक्सिको सिटी भेजा गया। गिरफ्तारी के दौरान और उसके बाद से अब तक 10 सैनिक और 19 संदिग्ध मारे गए हैं। सिनालोआ कार्टेल के बदमाशों ने दर्जनों वाहनों में आग लगा दी और एक स्थानीय हवाई अड्डे पर भी हमला किया। ओविडियो गुजमैन पर अमेरिका में 5 मिलियन अमेरिकी डॉलर इनाम रखा है और गुजमैन को अमेरिका लाकर उस पर मुकदमा चलाया, चलाना चाहता है, लेकिन मैक्सिको के संघीय न्यायाधीश ओविडियो गुजमैन के खिलाफ किसी भी प्रत्यर्पण प्रक्रिया को निलंबित कर दिया है। भारतीय टेनिस स्टार खिलाड़ी सानिया मिर्जा ने टेनिस को अलविदा कहने का मन बना लिया है। उन्होंने ऐलान किया है कि दुबई में होने वाला डब्ल्यू टी ए 1000 इवेंट उनका आखिरी टूर्नामेंट होगा। इस साल दुबई टेनिस चैंपियनशिप का आगाज 19 फरवरी को होगा। सानिया मिर्जा कई अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में खिताब जीतकर देश का नाम रोशन कर चुकी हैं। वे 3 बार विमेंस डबल्स का ग्रैंड स्लैम और 3 बार मिक्स डबल्स का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। वे इस महीने ऑस्ट्रेलिया ओपन में डबल्स में हिस्सा लेंगी। गौरतलब है कि सानिया मिर्जा ने यूएस ओपन 2022 में ही संन्यास लेने की योजना बनाई थी, लेकिन चोट के कारण उन्हें ग्रैंड स्लैम से चूकना पड़ा। दुनिया के नंबर 1 टेनिस खिलाड़ी कार्लोस अल्कराज साल के पहले ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन में नहीं खेलेंगे। प्री सीजन ट्रेनिंग के दौरान अल्कराज के दाएं पैर में चोट लग गई। अल्कराज पेरिस मास्टर्स के दौरान पेट में लगी चोट के कारण एटीपी फाइनल्स और डेविस कप में हिस्सा नहीं ले पाए थे। 19 साल के अल्कराज ने पिछले साल यूएस ओपन में अपना पहला ग्रैंड स्लैम जीता था। इसी के साथ वे नंबर 1 रैंकिंग पर पहुंचने वाले सबसे युवा पुरुष टेनिस खिलाड़ी बन गए थे। इसी के साथ सांकेतिक भाषा के इस खास अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी सहयोगी मनीषा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।